Hello everyone, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होगे, मैं भी ठीक हूँ और आज मैं काफी दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ अमेद करूंगे कि जैसे तरीके से आप हमेशा मुझे सपोर्ट करते आए हैं, प्यार देते आए हैं, आगे भी देंगे और अभी भी देंगे तो आज का वीडियो जो है, वो है साइकलोन की उपर, काफी टाइम से मैं बिजी थी, तो मैं सोशल मेडिया से थोड़ा सा ब्रेक ले लिया था मैंने कुछ चीजे होती हैं कई बार लाइफ में, तो परस्नली चीजों की वज़े से इंसान थोड़ा ब्रेक ले लेता है एक तो मैंने बताया भी था, पहले वे तो मेरी हस्बेंट की तपत थोड़ी धीली चल रही थी, तो उनके चीजों में उलजी होई थी और उसके बाद कुछ चीजे और भी थी लाइफ में, जो बहुत ज़ादा ज़रूरी थी, सोशल मेडिया से हट कर तो वोसब किया, लेक चले स्टार्ट करते हैं वीडियो को, तो गाइज, अभी मैंने एक शॉर्ट वीडियो देखा, जिसमें की यलो कुर्ती, ग्रीन सलवार और रानी कलर का दुपट्टा था, साइकलोर मैडम सॉंग लगा के, मतलब लहरा रही थी, आगे पिछे आगे पिछे जो लगाया रख हसी आई, है ना, क्योंकि सासु मा, सासु मा, सासु मा, चारो तरफ सासु मा है, लेकिन सासु मा है कि दर दिखाई, तो अभी तक नहीं थी किसी को, मैं ये कहूंगी कि इमेजिनेशन इंसान उस चीज की करता है, जो चीज लाइफ में अच्छी हो, है ना, ये तो हमीशा बत की है अपनी सासुमा की तो जब इतनी गंदी इमेज सेट की हुई है तो उस सासुमा की नाम से आज भी डॉलर चापने का क्या मतलब बनता है मुझे नहीं पता लगा है ना पहली बात दूसरी बात आती हूँ मैं ये वाली बात को आगे गंटेन्यू करूंगी तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना लेकिन अभी दूसरी टॉपिक पे आती हूँ दूसरे ही इसी के पहले एक शॉट और आया जिसमें की पांच किलो वजन कम होने की बात हो रही थी आज तक कभी भी मैंने अपनी तरप से कभी भी किसी के भी बाडी शेमिंग नहीं की किसी मोटे को मोटा नहीं बोला किसी पतले को पतला नहीं बोला किसी गोरे को गोरा नहीं बोला और किसी काले को काला नहीं बोला लेकिन माफ कीजेगा आज मैं बोल रही हूँ लेकिन मैं सच बता हूँ तो इनसान को मैं सच बोलती हूँ तो मैं सामने वाले इनसान को अगर अपना कोई review दे रही हूँ तो मुझे लगता है कि मुझे अपना point of view जरूर उस तक share करना चाहिए अब हो सकता है कि इस चीज में काफे सारे लोग बोले कि आपने गलत बात बोली लेकिन मैं उनके भले के लिए बात बोल रही हूँ उन्होंने जो कुर्ता और सल्वार वेर की थी और उन्होंने जो उस शॉट में एक लोगों को idea दिया या लोगों को hint दिया कि आप 5 किलो बजन कम करो और एक solution दिया वो solution से मैं बिल्कुल भी agree नहीं करती तो इसलिए मैं स्टीज पर बात कर रही हूँ क्योंकि उन्होंने खुद ये topic दिया तो मैं ये बोलूँगे कि 5 किलो बजन कम करने के लिए इन्होंने बोला कि आप लोग lose वाले कुर्ती पहना करो मतलब जो suit पहनते हो वो अपने से 2 size उपर के पहन लो मतलब अपने बोडी के size से 2 number या 2 size मतलब अगर आप large पहनते हो तो आप XL पहनना या double XL पहनना start कर दो तो आप अपने आपको ही 5 किलो कम नजर आओगे तो मैं इनको कहूंगी सबसे पहली बात कि weight कम करना बहुत बड़ी बात नहीं है अगर आप चाहो आप अपने body पे control करो अपनी जुबान पे control करो ना तो आप match क्या आप 15 किलो भी कम कर लोगे बहुत असानी से काफी सारे लोग है यूटूब पे ही है बहुत से लोगों ने ऐसी चीज़े की भी हैं बहुत सारे एक्जामपल है आप लोग देख सकते हैं उनका यहां तक कि अभी नीशा लांभा को ही देख लो कितनी मोटी थी और उन्होंने जब exercise की उन्होंने थोड़ा सा अपने दिमाग से चीजों को setting की तो आज की रेट में वो भी काफी पतली हो गई है मतलब पतली नहीं बोलूंगी लेकिन हाँ healthy थी बहुत ज़्यादा मोटी दिखती थी लेकिन आज की रेट में वो normal नजर आ रही है और उन्होंने यी चीज शेर भी की है तो अगर आपको उनको follow नहीं करना बहुत सारी तमाम तरह के लोग है जो diet से related चीज़े बताते हैं या आप normally doctor से भी consult करोगे dietation से आपको बहुत सी चीज़े मिलेंगी वहाँ पर नहीं तो आप पहले बिस्तर तोड़ना बंद करो आप काम में लगो तो आपका weight overall अपने आप ही कम हो जाएगा कोई बहुत बड़ा तहल का मचाने की जरुरत ही नहीं पड़ेगी पहली बात ठीक है दूसरी बात इन्होंने जो public को बताया इन्होंने क्या बताया कि आप अपनी life में कोई चीज़ को पानी के लिए महनत मत करो अपने को बना रहे हो फिर आप अपने उपर कंट्रोल नहीं कर रहे हो यह तो बेवकूफ बनाने का तरीका है अपने आपको जो इनसान बेवकूफ बना रहा है वो life में क्या करेगा मुझे नहीं पता है ना तो मैं इस चीज से satisfy बिल्गुल भी नहीं हुई इनकी बात से सिरफ अभी shots पर ही बात कर रही हूँ अभी इनके वीडियोस तो मैंने देखे ही नहीं है और अभी मैं देखने के mode में भी नहीं हूँ आज की रात तो मैं ऐसे नहीं कालूँगी और ये वीडियो चाहिद सोभाई मिलेगा आपको तो मिल जाएगा अराम से और मैं ये इसके बाद ही देखूंगी जो भी देखूंगी लेकिन मैं आपको सर्फ इतना कहूंगी कि अपने body के लिए अगर आप सगे नहीं हो सकते हैं सबसे पहले अपना शरीर है अगर आपका शरीर आपको लग रहा है कि भारी हो रहा है तो आपको कम करना चाहिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये वाली है इसलिए मैं बोल रही हूं कि बेट कम करना बहुत बड़ी बात नहीं है जो ये माडम मैसेज दे रही है वो मैसेज बलकुल गलत है और अगर इनको देखके कोई फॉलो कर रहा है अपनी लाइफ में तो प्लीज ऐसी हरकते मत करना क्यूंकि अपने को बेबकुफ आप बना सकते हो लेकिन दुनिया को आप वही दिखोगे जो आप होगे और आप एक म लुआ नगी बड़े कपडे ठाव लेकिन मैं इसे पूछना चाऊfal की कि अप हो अप इतनी मोती हो आप पोलती हो कि प्रेग्नंसी गेट कम करने है आप ये बोलो ना कि वही आँ हम चटोरे हैं हमारा चटोर अपन्ती खादमिन फ़ती ऐसा नहीं कि code बोलेंगे कि वैर तो ऐसे लगता है बोल तो एसे दिए जोए खुद ना सिखाती कि एूट्ध लगता का भी बहुत खाती हूं घर का भी बहुत खाती हूं लेकिन मुझे मेरी बाड़ी में लगता नहीं है और मैं एकदम स्लिम रहती हूं मतलब मेरे साथ मेरी बाड़ी अच्छी है कि मुझे फाल्तु का कचराल फील ही नहीं होता कि भाया मेरी बाड़ी में आया है मैं हलकी फुल कर रही है ऐसी इंफिलेंस और हमारे समाज में होना ही वेकार है कि जो पबलिक को मोटिवेट करने की जगह ये बोल रही है कि पांच किलो वेट है तो आप अपना वेट इस तरीके से कम कर लो रही बात वो मैनिफेस्ट वाला जो अभी कंटेंट आ रहा है उसके उपर तो उसक कुछ भी नहीं है लेकिन मैं अपनी आँखों से देखकर उसके बाद आप लोगों को प्रॉपर रियक्शन दूंगी कि उसमें क्या कैसा कुछ है तो मैं आप लोगों को मिलती हूँ अगले वीडियो में वीडियो रेगुलर आएंगे तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइ कीजिएगा कमेंट में बताएगा कैसे हैं आप लोग पचली मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई टीक्यार